दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC life insurance के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है HDFC life insurance के कल ही क्वार्टर फोर के रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं और उसमें भी आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। उसके बावजूद आज आपको लगभग चार परसेंट की गिरावट HDFC life के अंदर देखने को मिली है। तो HDFC life के अंदर जो ये गिरावट आज आपको देखने को मिली है, इसके पीछे की वजह क्या है? क्या HDFC life को लेकर कोई बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है? सारी चीज़ों को डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बताना चाहूँगा मैं आपको कि HDFC life insurance की जो आज की क्लोजिंग निकल कर आई है वो छः सौ उनासी रुपये की निकल कर आई है। लगभग साढ़े तीन परसेंट की गिरावट आज आपको HDFC life के क्लोजिंग तक देखने को मिली है। अगर पॉइंट्स में बात करूँ तो लगभग 25 पॉइंट की तेजी गिरावट आज आपको देखने को मिली है। अगर आज के हम मार्केट को एनालिसिस करें तो आज HDFC life का शेयर सात सौ ग्यारह रुपये पर ओपन हुआ था, सात सौ उन्नीस रुपये का इसने हाई बनाया था और छः सौ सतहत्तर रुपये का इसने लो बनाया था। अगर आप इसके चार्ट को भी देखेंगे तो मॉर्निंग में यानी कि फर्स्ट सेशन से ही आपको इसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही है और आगे क्या रेजिस्टेंस इसके बन रहे हैं, क्या सपोर्ट लेवल से, वो भी जानने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ में अगर हम HDFC life के 52 वीक के हाई से बात करें तो HDFC life life अब अपने 52 वीक के हाई से लगभग 9% नीचे ट्रेड कर रहा है। और अगर इसके मोमेंटम की भी बात करें तो मिड रेंज के मोमेंटम यहाँ से अब आपको देखने को मिल रहे हैं, चाहे हम शॉर्ट टर्म की बात करें, मीडियम टर्म की बात करें या फिर लॉन्ग टर्म की बात करें। HDFC life insurance company ने अपने इन्वेस्टर्स को पिछले एक महीने में लगभग एक परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया है। और अगर निफ्टी फिफ्टी की भी बात करूं तो निफ्टी फिफ्टी ने भी लगभग एक परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया है। तो कुछ अच्छा परफॉर्मेंस तो यहां पर नहीं कह सकते हम पिछले एक महीने में HDFC life insurance की तरफ से, लेकिन खतरा यहां पर थोड़ा सा आपको देखने को मिल सकता है। जी हां दोस्तों, शॉर्ट टर्म में जो यहां पर HDFC life की अब टेक्निकल रेटिंग निकल कर आ रही है वो यहां से बियरिश निकल कर आ रही है। तो अब यदि आप HDFC life के अंदर फ्रेश एंट्री बनाने का मन बना रहे हैं तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर संभल के चलना होगा। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं HDFC life के अंदर मूविंग एवरेजेस, टेक्निकल इंडिकेटर्स या फिर मूविंग एवरेजेस क्रॉसवर्स, तीनों ही चीज़ें आपको बियरिश देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर मैं आपके साथ कुछ रेजिस्टेंस शेयर्स करना चाहूँगा और स्टॉप लॉस भी शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आपको पता है कि HDFC life ने आज अपने सेकेंड स्टॉप लॉस यानी कि छः सौ अठहत्तर रुपये को भी यहाँ पर ऑलमोस्ट ब्रेकआउट कर दिया है। तो अब यहाँ से कल के मार्केट को व्यू को लेकर HDFC life का जो सपोर्ट रहेगा, जो स्टॉप लॉस रहेगा, वो रहेगा छः सौ सत्तर रुपये का। अगर छः सौ सत्तर रुपये के भी स्टॉप लॉस को यहाँ से HDFC life का शेयर अगर ब्रेकआउट कर देता है तो आपको इसके अंदर कल भी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है।
लॉन्ग टर्म के अंदर जो यहाँ पर HDFC LIFE के रेजिस्टेंस निकल कर आ रहे हैं, पहला रेजिस्टेंस है सात सौ बारह रुपये का, दूसरा रेजिस्टेंस है सात सौ बीस रुपये का और तीसरा रेजिस्टेंस है सात सौ तैंतीस रुपये का। तो इन रेजिस्टेंस का भी आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है। अब एक बार वॉल्यूम को भी एनालिसिस कर लेते हैं। अगर HDFC LIFE की अगर वॉल्यूम की तरफ आप नज़र मारेंगे तो वॉल्यूम में किसी प्रकार की कोई आपको यहाँ पर गिरावट देखने को नहीं मिल रही है। यानी कि अगर मैं ओवरऑल पिछले एक मंथ की बात करूँ, पिछले एक महीने की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आज आपको HDFC LIFE के अंदर देखने को मिली है। एन एस ई और बी एस ई में लगभग एक करोड़ क्वांटिटी आज ट्रेड हुई है। इतनी गिरावट के बावजूद आपको HDFC LIFE के अंदर आज इतनी बड़ी क्वांटिटी में वॉल्यूम देखने को मिल रही है। उसके पीछे की वजह है कि HDFC LIFE के अंदर बड़े-बड़े ब्रोकर फर्म यहाँ पर अब इन्वेस्ट कर रही है और जितने भी रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उन्हें लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखना होगा, क्योंकि अब आपको यहाँ पर शेयर्स के अंदर शॉर्ट टर्म में करेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। अगर हम यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की बात करें तो HDFC LIFE ने लास्ट थ्री मंथ्स के अंदर यानी पिछले तीन महीनों में कोई काफ़ी अच्छा रिटर्न्स तो बनाकर नहीं दिया है। पिछले ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी बात करें तो कोई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन अगर पिछले एक साल की बात करें तो पिछले एक साल में HDFC LIFE ने लगभग चालीस परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया है और पिछले तीन साल की बात करें तो पिछले तीन सालों में शेयर्स ने तीस परसेंट के रिटर्न बनाकर दिए हैं। जैसा कि आपको पता है कि private sector HDFC life insurance ने यहाँ पर जो अपने कल क्वार्टर फोर के रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं उसके नेट प्रॉफिट में आपको लगभग दो परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी। उसके बाद जो आपको आज देखने को मिला है उससे जितने भी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर पैनिक ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आज जो इतनी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली है उस गिरावट के पीछे की वजह है प्रॉफिट बुकिंग। जी हाँ दोस्तों, HDFC LIFE के अंदर किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, कोई कंपनी की तरफ से ऐसी कोई न्यूज़ निकल कर नहीं आई है जिससे आपको यहाँ पर पैनिक लेना पड़े। लेकिन यहाँ पर जैसे ही क्वार्टर फोर के रिजल्ट कल कंपनी की तरफ से डिक्लेयर किए गए हैं उसके बाद में आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और इसी रीज़न के कारण, प्रॉफिट बुकिंग के ही कारण आपको इतनी बड़ी गिरावट आज HDFC LIFE के अंदर देखने को मिली है। अगर हम HDFC LIFE के नेट प्रॉफिट की बात करें तो HDFC LIFE ने लगभग 311 करोड़ रुपए का यहाँ पर नेट प्रॉफिट डिक्लेयर किया था 2019-20 में, और अगर 2020-21 की बात करें तो लगभग 1360 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट यहाँ पर डिक्लेयर किया है HDFC LIFE ने। तो बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है की तरफ से। 2020-21 में जो यहाँ पर HDFC LIFE ने नेट प्रॉफिट बुक किया है वो है 1360 करोड़ का, और 2019-20 में जो यहाँ पर कंपनी ने नेट प्रॉफिट बुक किया था वो था बारह सौ पंचानवे करोड़ का। तो आपको जो इंक्रीमेंट यानी कि दो परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है वो लगभग 311 करोड़ रुपए की तेजी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल अगर हम HDFC life insurance company limited के बारे में बात करें तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर बना कर दिया है।
एक बार प्रमोटर्स की होल्डिंग्स को भी यहाँ पर चेकआउट कर लेते हैं तो यहाँ पर HDFC life के अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग्स लगभग अट्ठावन परसेंट के करीबन की है। एफआईआई की होल्डिंग्स की अगर बात करूँ मैं तो लगभग 25 परसेंट की एफआईआई की होल्डिंग्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। डीआईआई की होल्डिंग की बात करें तो लगभग छः से सवा छः परसेंट की आपको डीआईआई की होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। पब्लिक होल्डिंग की भी बात कर लेते हैं, पॉइंट जीरो थ्री परसेंट आपको पब्लिक होल्डिंग देखने को मिल जाएगी और अदर्स यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो ओवरऑल अगर बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग्स काफ़ी अच्छी आपको HDFC LIFE के अंदर देखने को मिल रही है। टेक्निकल रेटिंग बियरिश बनने के बावजूद यहाँ पर जो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं HDFC life insurance को लेकर, वो काफ़ी चौंकाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, HDFC life insurance को लेकर जो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स निकल कर आ रहे हैं उसमें अभी भी 84% बाई की कॉल निकल कर आ रही है और 16% सेल की कॉल निकल कर आ रही है। यानी कि अभी भी यहाँ पर जितनी भी ब्रोकर फर्में हैं वो यहाँ पर HDFC life को 84% यानी कि लगभग 80 टू 90% यहाँ पर बाई की कॉल दे रही है करंट SHARE PRICE से। तो यदि आप HDFC life insurance के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लेकिन लॉन्ग टर्म के नज़रिए से, शॉर्ट टर्म में अब आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी जिससे करेक्शंस यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर आप लॉन्ग टर्म का व्यू रखते हैं और अगर आप इस शेयर्स को खरीदना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के व्यू के हिसाब से आप इसके अंदर फ्रेश एंट्री बना सकते हैं। आज ओवरऑल मार्केट के अंदर काफ़ी अच्छे तेज़ी आपको देखने को मिल रही थी। चाहे हम बात करें निफ्टी बैंक की, निफ्टी बैंक भी आज आपको मजबूत देखने को मिला, लगभग 460 पॉइंट की तेज़ी अब आपको निफ्टी बैंक के अंदर भी देखने को मिली। चाहे हम बात करें निफ्टी प्राइवेट बैंक की, तो निफ्टी प्राइवेट बैंक भी आज मजबूत था, लगभग दो सौ उनचालीस पॉइंट की तेजी आपको निफ्टी प्राइवेट बैंक के अंदर भी देखने को मिली और निफ्टी पीएसयू बैंक के अंदर भी आप आज आपको ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली है। तो ओवरऑल मार्केट पॉजिटिव था, उसके बावजूद HDFC LIFE के अंदर जो आज आपको साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली है, उसके पीछे का रीज़न मैं आपको बता चुका हूँ। प्रॉफिट बुकिंग के कारण आज आपको इतनी बड़ी भयंकर गिरावट देखने को मिली है, लेकिन आपको पैनिक नहीं लेना है। यदि आपने लॉन्ग टर्म का व्यू रखा है तो आपको किसी प्रकार की कोई पैनिक यहाँ पर लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई ऐसी अपडेट आती है जिससे आपको यहाँ पर आपके इन्वेस्टमेंट पर किसी प्रकार का खतरा होता है तो हम वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से अलर्ट करते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि शेयर मार्केट से जुड़ी सारी अपडेट आपको हमारे चैनल से मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।